बहुत ही कड़ी सच्चाई है जिन्दगी का रास्ता जो है न वो बना बनाया कभी नहीं मिलता जो इनसान जैसा रास्ता अपने लिए बनाता है उसको मंजिल जो है वो वैसी ही मिलती है यह बहुत सच्ची बात है अब आपको बहुत अच्छे से पस्ता है आप अपने फ्यूचर के लिए कैसा रास्ता बना रहे हैं ताकि आपको आगे चल कर उस परकार का मंजिल आपको मिल पाए अगर in future आगर आपको कुछ नहीं मिलता है तो आपका रास्ता आज का कहीं ना कहीं ठीक नहीं बना रहे हैं यह आपको सोचना पड़ेगा अगर आज आप मैनत कर रहे हैं, रास्ता अच्छा बना रहे हैं, पुरे जी जान से लगे हुए तो बिस्वास मानो आने वाला जो कल है ना, वो आपका होगा क्लास को स्टार्ट करूँगा और जिनका भी एक्जाम है आस SACC CGL का उनको best of luck एक्जाम बहुत अच्छे से आप सभी देना एक strategy वीडियो मैंने आपको कल रात को दिया था एक बजे कि कल के एक्जाम के बेस पर आज का एक्जाम देते वक्त आपके mindset में क्या क्या चीज होना चाहिए तो वो वीडियो आप सभी देख लेना और एक बात आप कोई भी एक्जाम दो SACC, Bank, Railway, आप किसी भी एक्जाम का जो है मोग टेस्ट यानि Speed Test जो है आप हमारे application को Google Play Store से डाउनलोड करने के बाद Success की 98 के application को डाउनलोड करने के बाद आप application के उपर आने वाले हर एक एक्जाम का मोग टेस्ट दे सकते हैं ताकि आप एक्जाम से पहले अपने आपको जज कर पाओ कि आप स्कोर कर कितना पाने और 349 वाला package बाई करेंगे तो एक साल के validity के साथ आपको एक साल तक हर एक्जाम का टेस्ट जो है वो दिया जाएगा और आज कवर करेंगे हम सभी 4th March के important current affair कुछ important point के साथ और जितने question भी आपको आज exam में आएंगे हर एक question आपको यहाँ पर मिलेगा और आप सभी को पता है कम ही question करवाता हूँ लेकिन वो question करवाता हूँ जो question exam में exact पूछा जाता है ठीक है तो जिनका भी exam आने वाला है S.C. Railway Bank आप कम से कम यह question देखना क्योंकि question में current affair के quantity बहुत जादा आ रहे हैं ठीक है तो देखते हैं पहला question आज का हमारे सामने है विस्व वन जिव दिवस 2020 हम लोग कम मनाया जाता है World Wildlife Day जो है हम सभी कम मनाते हैं यह आपको बताना है और यह मनाया जाता है आपका 3 March को यानि option number C 3 March और एक बात और इस बार का 2020 का विस्व वन जिव दिवस का थीन विस्व क्या है ये भी आप सभी याद रखना थीन से भी question आपकी exam में बन रहे है तो इस बार का World Wildlife Day का जो विस्व है वह है आपका पिरतिवी पर सभी जीवन को बनाय रखना sustaining all life on earth अगला question हमारे सामनी है किस विस्व विद्दाले ने खेलो इंडिया University Games 2020 जीता है और ये अवाट जीता है आपका पंजाब विस्व विद्दाले ने आपका option number A अगला प्रस्त हमारे सामनी है संगाई सायोग संगठन यानि संगाई कोपरेशन और एक बात पहले आप ये याद रखना न एक्जाम में काफी बार पूछा गया है संगाई कोपरेशन और्गनाजेशन का जो हेट क्वाटर है वो कहाँ पर है तो वो आपका बीजिंग चाइना में है यानि किचीन में है तो संगाई सायोग संगठन की रख्चा और सुरख्चा विसेग की दो दवस्तिया बैठक की सहर में आउजित की गई है और ये किया गया है आपका इसलामाबाद में आपका C ठीक है अगला प्रस हमारे सामने है किस बैंक ने हाल ही में बैंक में परमोटर की हिस्सेदारी कम करने के लिए भारतिया रिजर्ब बैंक से मंचूरी जो है वो ले ली है आपको बताना है किस बैंक ने हाल ही में बैंक में परमोटर की हिस्सेदारी को कम करने के बारे में भारतिया रिजर्ब बैंक यानि RBI से मंचूरी ले ली है और ये ले लिया गया है आपका कोटक महिंद्रा बैंक के द्वारा यानि option number आपका B और आज का आप सभी का पहला प्रस्थ यही से निकल कर आ रहा है आप सभी को comment करकर ये बताना है comment box में कि कोटक महिंद्रा बैंक के chair person कौन है ये आपका पहला question है और कोटक महिंद्रा बैंक का headquarter कहाँ पर है और कोटक महिंद्रा बैंक का tagline क्या है ये तीन चीज आपको comment करकर बताना है ये आपका आज का पहला प्रस्थ नहीं अगला question हमारे सामने है विस्व बैंक के अनुसार भारत को अगले दसक में अपने सडक दुरघटना के खत्रों को कम करने के लिए कितने billion का निवेस करने की आव सकता है आपको बताना है आप सभी को पता है इंडिया में road accident में बहुत जो है वो देथ होती है तो बिस्व बैंक के अनुसार भारत को अगले दसक तक अपने सडक दुरघटना के खत्रों को कम करने के लिए 109 billion dollar का निवेस करने की जो है वो आव सकता है और वर्ल्ड बैंक के अध्यक्ष कोन है तो डेबीट माला पास हेड़ क्वार्टर वान्सिंटन डिसी जो आपका अमेरिका में पढ़ता है तो ये पॉइंट भी आप सभी को याद रखना है अगला क्वस्यन अमारे सामने है गंगा कयाक महसाओ का आठ्वा ससक्रण किस राज या फिर केंदर सासित परदेश में आउजित किया गया था तो वो होगा आपका उत्तराखंड अप्शन नंबर आपका बी और उत्तराखंड के सियम कौन है तिर्वेंदर सिंह रावत अगला प्रसमारे सामने है हाल ही में किस राश्टी अभ्यारण को परियावरण सवेदन सिल छेत्र गोसीत किया गया है बहुत इपॉर्टेंट कुस्सिन है ये वाला विच नेशनल सेंचुरी हैस रेसिंटली बीन डेकलेर्ट इको सेंसेटिव जोन और ये गोसीत किया गया है आपका नेशनल चंबल सेंचुरी को यानि राश्टी चंबल अभ्यारण को option number आपका ठीक है और एक बात एक्जाम में ये भी पुश सकता है ये नेशनल चंबल सेंचुरी कहाँ पढ़ता है तो ये पढ़ता है आपका मद्धे परदेश में मैं बार-बार बोलता हूँ एक्जाम में क्वेस्टिन वो बन रहा है जो टॉपिक चर्चा में है तो उस क्वेस्टिन के बारे में A to Z आपको चीजे पढ़ने पढ़ेगी ठीक है अगला प्रस्थ हमारे सामने है भारतिया पूरुस हौकी टीम को हाल ही में जारी FIH Federation International Hockey के अनुसार रैंकिंग में किस स्थान पर रखा गया है इंडिया टीम को यानि हौकी के मामले में इंडिया मेंस टीम को क्या रैंक दिया गया है लेटेस रिपोर्ट के अनुसार लेटेस रैंकिंग के अनुसार तो इंडिया को स्थान दिया गया है रैंकिंग में चौथा ठीक है टॉप पर कौन है तो आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे जो टॉप पर है जो देख वहाँ के प्रधान मंतरी का नाम है आपका सौपी विल्म्स क्यापिटल ब्रसल्स और मुद्रा इउरो तो आप समयज गए होंगे कि जो ब्रुसल्स है वो आपका बेलजियम का राजधानी है यानि इंडिया का जो रैंक है वो चार नंबर पर है होकी में लेकिन टॉप पर कौन है तो टॉप पर सिट्स पर है भईया आपका बेलजियम ठीक है ना अगला प्रसमारे सामने है नेशनल एंटी डोपिंग अजेंसी यानि नेशनल एंटी डोपिंग अजेंसी ने हाल ही में किस भार्थिय मुक्य बाच पर लगाये गए एक साल के परदिबंध को जो है वो हटा दिया है तो जो एक साल का बैन लगा था आपका सुमिश सांगवान पर उनके उपर से ये बैन जो है वो रिमूब कर लिया गया है हटा लिया गया है और NADA के CEO कौन है तो NADA के CEO है आपके नवीन अग्रवाल और NADA का हेट क्वार्टर कहां पर है तो वो हमारे भारत में ही है यानि की इंडिया में अगला प्रस्तम हमारे सामने है World Hearing Day कब मनाया जाता है यह आपको बताना है और यह मनाते हैं हम लोग 3 मार्च को यानि Option No.B और इस सबार का 2020 का विसए क्या था ये भी आप सभी पढ़ लेना Hearing for Life Don't Let Hearing Lost Limitive यानि जीवन के लिए सुनवाई से हानी को आप सी मितना होने दे यानि सुनवाई मतलब क्या सुनना बोल रहा है यहाँ पर अगला क्वस्यन अमारे सामने है सयुक्त रास्ट सुरक्षा परिशत की अध्यक्षता किस रास्ट ने की है और ये किया गया है आपका चीन के द्वारा यानि Option No.B Which nation has taken over the Presidency of the United Nations Security Council और वो होगा आपका Option No.B चीन अगला क्वस्यन अमारे सामने है किस रास्ट की रास्ट पती ने संसत को भंग कर दिया है और 25 एप्रेल को आम चुनाओ के लिए बुलाया है स्रिलंका में जो है वो संसत भंग कर दिया गया है और वहाँ पर 25 एप्रेल से चुनाओ होगा आप सभी को पता है सिरिलंका के पढ़ान मंत्री कौन थे पहले महिंदा राजा पक्सा अब दुबारा चुना होने वाला है राष्टपती गोटा बया राजा पक्सा जो दोनों भाई है कैपिटल क्या है वहां का सिरी जैवर्दने पूरे कोटे मुद्रा सिरिलंकन रुपी त मार्च का इसका पूरा पीडिय imports आपको वीडियो के डिस्किप्सन बॉक्स में मिल जाएगा या हमारे टेलीग्राम पर भी आपको इसका लिंक मिल जाएगा और एक बात बहुत गुड मॉर्णिंग आपका दिन बहुत अच्छा हो और अपने सासाथ अपने मम्मी और पापा दोनों आपनी का ही खयाल लखेगा ठीक है ना चलिए